अब स्टार्ट कर रहें, एक साइस 5.2, एक साइस 5.2 में हमने एक पॉर्मला लिखना है, पॉर्मला नम्बर 5 है न हमारे नोट्स में, क्या है, finding the nth term, क्या है बड़ा, finding the nth term, मैं आपको छोड़ा सा टास देता हूँ और यह सी निस चल रही है बटा 1, 4, 7, 10, 13, 16 अब यह कितनी है इसमें नंबर छे नंबर है न मैंने कहा इसके 64th position पे क्या नंबर होगा निकाल सकते हो चलो थोड़ा easy कर देते हैं 164 पे अच्छा बटाओ मैं आपको कह रहा हूँ इसके 7th position पे क्या नंबर होगा 19 बिल्को ठीक का 19 है easy ता निकाल लिया इसके कौंसे बोला मैंने 7 अब मैं इसको बोले 70th position पे 70 भी बच्चा कहता है इंटू 3 कर दो इंटू 10 कर दो है ना एक बढ़ा बताओ इसके लिए इसके लिए इसके लिए एक फॉर्मला यूस करेंगे finding the nth term formula क्या है n-1d a plus n-1d अब यह use कैसे होता है वह मैं आपको सिखा रहा हूं इसके लिए पिक करूँगा example no.3 example 3 छोटा सा यह यह पर लिख देते हैं यह वाला तो यह तो point notes में आ गए और example 3 तो question में आएगा क्या है find the 10th term find the 10th term of the ap 2712 . सबसे पहली चीज़ एक बात सुन लो reading का वे जान लो reading का वे जान लो find the 10th term of the ap कभी भी ap series read नहीं करनी अक्सर बच्चा यह गलती करता है क्या find the 10th term of the ap 2712 कभी भी नहीं read करनी अगर question चाहते एजली समझ आए point clear उसको बात में अलग से करो अब फिलाल question में कहता क्या है क्या निकालना है 10th term किस से represent करेंगे a10 से a10 से इसका मतलब 10th term कि 10th position पे कौन सा number है नहीं है बात समझ दोबारा समझाओ okay क्या समझ नहीं है पहले question हाँ तो फिर क्या अभी तक यहीं से समझाए मैंने 10th term क्या निकालना है a10 कि 10th position पे कौन सा number है यह नहीं है position given है yes or no a10 निकालना है okay इस question में a क्या है बेटा मेरा 2 d क्या है d 5 है तरके d लिखके दिखाना होगा ऐसे a to minus 7 no direct कर दो 5 लिखो अब an का formula लिखो क्या है a plus n minus 1 d an a10 e की जगा क्या लिखूंगा 2 10 की जगा 10 minus 1 d की जगा 5 2 प्लस कितना हो यह 9 into 5 that is 45 47 clear या confusion clear या confusion confusion कहां पर बिटा आप बोलना जिस लाइन पर confusion आई है a क्या निकाला a क्या निकाला starting number क्या है 2 a की जगा 2 डाला n कौन सी position निकालनी है n की जगा 10 minus 1 d कितना निकाला gap कितने का है 5 5 का है एक question कित्म करके दिखाओ मैं को question 2 का second part 11th term of the ap 11th term निकालनी है minus c minus 1 by 2 2 mc क्यू का है बेटा जल्दी से करके दिखाओ 11th term okay find the 11th term 11th term निकालनी है बटा अब इस सीरीज में a क्या हुआ आपका minus c और d a2 minus a1 a2 कितना है minus 1 by 2 minus minus 1 by 2 plus 3 क्या करूंगा सबसे पहले lcm i2 minus 1 plus 6 5 by 2 a11 अब 11 निकालना है right a n का फॉर्मॉला a plus n minus 1 d मैं आगे बताऊंगा कि आगे चलके हम इसको थोड़ा direct लिखेंगे अब यह हरपा फॉर्मॉला लिख रहा हूं वो कर रहा हूं 2 लाइंका time बचेगा तो a11 a कितना है minus 3 n की जगा 11 minus 1 d की जगा minus 3 plus 25 कितना हूं जगा यह answer आ गया was it tough? homework time ज्यादा homework नहीं आज ठीक है तो आज हम कर रहे है exercise 5.1 ठीक है फॉल आगे question number 1 छोड़ देना example number 1 2 3 exercise 5.2 हाँ जो question खुद कर लिए उसको करने की जुरूत क्या है पर जो खुद कर रहे हो यह नहीं के जो class में मैंने कर रहा है question number 2 एक question अ time के लिए दूँगा आपको ठीक है वह रहेगा question number 4 and 5 बस किसके ज़्यादा भी नहीं देंगे bye bye okay हुआ झार दूद झार